नमस्का फ्रेंट्स आज हम मीन लगन के जातकों के लिए सप्टेम्बर का मीना कैसे रहने वाला है उसके विशे में चर्चा करेंगे और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट रहेगा कि जो लोग मेरी चैनल में नए हैं प्लीज सब्स्राइब दे चैनल और एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दे ताकि आपको लेटिस्ट वीडियो की नोटिविशन्स मिलती रहे तो चलिए मुड़ते हैं विशे की और विशे है मीन लगन सेप्टेμबर का महीना और राशी फल कि क्या कुछ मीन लगन वालों को जो है वो सेप्टेμबर के महीने में मिलने वाला है तो सबसे पहले हम मीन लगन के जातकों के लिए जुनका लगनेश होता है लगनेश है इनका देव गूरु ब्रेस्पती जो लगन का स्वामी बनता है और दशम स्थान का करम स्थान का स्वामी बनता है और वरतमान में जो ब्रैस्पति है वो 14 सेप्टमबर को जो है वो अपनी राशी परिवर्तन वक्री स्तिती में कुम्ब राशी से जो है वो मकर राशी में प्र Evis करेंगे तो 14 सेप्टमबर तक इसकी श्तिती आपके 12 हौस में बनी होई है तो बार्वे भाव में द्वादश्टिती जो होती वो अच्छी नहीं मानी जाती है लगनेश्ट का द्वादश्टिती जाना कहिना कहीं स्वास्ते में हानी दर्शाता है और व्याय भी होगा व्यक्ति का तो वय के जो आयाम हो सकते हैं वो आपका धन का वय हो सकता है और आपके शहरीरिक जोक्षय है मने स्वास्ते के हानी भी हो सकती है इस समय खास करके जो है मीर लगन वालों को जब 14 सप्टेंबर तक किसी विश्वास पातर के द्वारा आपको कोई कलंकित لग सकता है कलंक लग सकता है आपको दोका दे सकता है आपका विश्वास पात्र और शरीरिक अस्वास रह सकता है जैसे मैं आपको कहा यात्रा में कश्ट और वियर्थ धन का वै इस समय दिखला रहा है जब तक ब्रेशपती 14 सप्टेंबर तक आपके द्वादश भाहों में है चौदा के बाद स्थिती में कुछ राहत मिलने वाली है चौदा के बाद देव गुरु ब्रेश्पती आपके इकादश पहों में पहुंच आएंगे तो यहां आपको यह धन धाने में विरिद्धी करते हुए नजर आएगे धन धाने का मतलब होता है प्रॉस्परिटी स्मृद्धी जो होता हो किसने किसी रूप में आपको मिलती भी नजर आएगी आपको समस्तिकारियों में सफलता है समय मिलेगी आपका हर कारे जो है वो सफल होता हुआ नजर आएगा आप विवाह की बात कर लें जिन जो सिंगल्स हैं बच्चे उनका विवाह का समय बनता हो नज़रा रहा है और संतान प्राप्ति का योग भी समय बना हुआ है नौकरी में प्रमोशन देवगुरु ब्रहस्पति क्योंगे शुब कारे कराएगा उप्चे हाउस है इलेवन्थ हाउस में तो नौकरी में आपको प्रमोशन दिला रहा है और वहपार में आपके अवश्य वरिदी इस समय होती हुए नज़राएगी और देवगुरु ब्रहस्पति जो है वो इस समय आपका जो है वो जो आपकी रूची होगी वो शुब कारियों के प्रती रूची होगी शुब कारियों में आपका पैसा खर्च होगा और शुब कारियों के प्रती आप प्रविर्त होते हुए नज़राएगे शुबकारियों में आप धर्म के प्रति आपके आस्ता होगी और किसी ने किसी रूप से तिर्थ स्थान हो गया, तिर्थ वुरत हो गया या धर्म को मला आप किसी ने किस रूप में मानते वे समय नजर आएंगे और नवम दिर्ष्टी जो है वो ब्रहस्पती की आपके सेविंथ हाउस में पड़ेगी तो यहाँ पर जो लोग सिंगल्स हैं वो समय आप विवा की त्यारी का है उनको किसी ने किस रूप में कोई रिष्टा मिलेगा और शादी की त्यारियां होती भी नजर आ रही है उनके लिए उसके पर हम बात कर लेते हैं दूसरे मिजर प्लानेट वो है शनी शनी जो है वक्री स्तीती में आपके इकादश स्थान पर स्वग रही मकर राशी में संचार कर रहे है और अभी जो स्तीती थोड़ी सी चेंज होगी क्योंकि यहाँ पर इसको देव गुरु ब्रहस्पती का साथ भी मिलेगा तो इकादश में वक्री स्तीती में गुरु के संसार के आने पर जो है वो शनी महराज जो है वो आपको इस्तरी वर्क से हो गया फीमेल नेटिव से हो गया लोही का काम जो करते हैं भूमी से मशिनरी से हैवी मशिनरी का काम है पत्थर सिमेंट कोईला इन से लाब दिलाता हूँ शनी आपको यहाँ पर दिखलाई देगा और इस समय रोग से मुक्तिवे आपको मिलती भी नज़राएगी पदूनती आपको शनी भी यहाँ पर 11 आउस में दिलाता हूँ नज़रा रहा है और इस समय खास करके जो है वो आपको अपनी है तो फ्यूचर के लिए जो भी प्लानिंग है आप इस समय कर सकते हैं तो संतानपक्ष के लिए जो त्यारी करना प्रैसरत है वो इस समय अपना प्लानिंग कर सकते हैं तो शनी भविशेमन को जो है वो अच्छे रिजर्स यहाँ पर देता हूँ नज़राएगा उसके पारिश सिद्धी होगी आपको सुखों की प्राप्ती की और इशारा कर रहा है सुर्य शत्रूं पर आप विजे प्राप्त करते हूं नज़राएगे रोग पर भी आप जो है रोगों का नाश होता हूँ नज़राएगा और किसी राज्य अधिकारी से आपको लाब मिलता होती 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 ह नज़र आएगा और यात्रा अगर आप करती हैं तो कश्टकारी आपकी यात्रा ही समय रहने वाली है तो कुल मिलाकर कहें तो यहाँ पर साफधानी बरतने का समय है क्योंकि सिर में भी यहाँ पर आपको पीड़ा दिलाएगा क्योंकि सूर्य जो है वो एक रॉयल प्लैनेट है राजसिक प्लैनेट है और यहाँ पर उसको जो है वो किसी की बात नहीं सुनता है उसको इगोिस्टिक प्रॉल्म्स होती है तो इस विसे दामपत्ते सुख में कमी करता है और किसी ने किसी रूप से वेपार में भी आपके कमी करता हूँ नजर आएगा उसके बाद हम बात कर लेते हैं मंगल की मंगल आपका सेकंड हाउस धनस्थान का स्वामी बनता है और भागेश नवंभाव का स्वामी बनता है तो मंगल की इसा में जो आपकी स्थिति है वो सब्तमस्थान में और यहां पर सब्तमस्थान में मंगल कहीं ने कहीं आपके दमपत्ति सुक में कमी कर रहा है क्योंकि यहां पर यह मंगलिक दोश का निर्मान कर रहा है और वहां से ये लगन को देख रहा है तो लगन में उतेजना होगी, क्रोध हो गया, लोग हो गया, इस तक इस्तिती बनती हुए नज़र आ रही है, तामसिक वृत्ती जो है, वो बढ़ती हुए नज़र आएगी, और वेपार से धनलाब, लेकिन यहां पर आपको दिलाएगा क्योंकि सेकेंड हाउस का लॉड है, भागे भी आपका साथ देता हुए नज़र आएगा, लेकिन इस समय कहीं न कहीं सूरी मंगल आपको भाईयों से विवाद करवा सकता है, इस तरी से कलहक लेश करा सकता है, क्योंकि मांगलिक स्तिती बनी हुए है, और भागेश जो है, नवित हाउस का लॉड केंदर में जाने से भागे के द्वारा धन अर्चन करते हुए नज़र आएगे, आपको लाब मिलेगा, चाहिए वो भूमी मकान का लाब है, क्योंकि रियल स्टेट इन सभी चीजों को मंगल रिपरेजेंट करता है, तो इस तरह की जो भी वेशाय कर अश्टम भाव का स्वामी बनता है, तो इसकी जितना निर्बल शुक्र रहेगा उतना ही आपके लिए अच्छा है, और इस समय शुक्र जो है वो आपके अश्टम भाव में टरूल करेगा, तो अश्टम भाव में आपके धन और मान में विरिद्धी करता हुए नज़र शुक्र जैसा जो प्लैनेट है वो भोग विलास का प्लैनेट है और इस समय आपका जो व्याय होगा वो भोग विलास की समंगरियों की प्रती आपका व्याय होगा और विद्धी होती हुए नज़र आईगी आपकी घर में भोग विलास की चीज़ों को लेकर, विद्या में रूची बढ़ती हुए नजर आएगी स्टूडेंट्स की और कुटुम जनों से धन की प्राप्ती का भी यही समय है आपका जब आपका शुक्र जाए वो अश्टमभाव में है और ससुराल से भी किसी ने किसी रूप से आपको आर्थिक लाप मिलता हुआ नजर आएगा आर्थिक लाप का मतलब है कोई फैनेंशल गेन वहाँ पे धन का लाप आपको ससुराल पक्षित से हुटा हुआ नजर आएगा शुक्र की वज़ासे उसके बहुंगम बात करें हैं बुद्ग रह की तो बुद्ध जो है वो आपके सब्तम भाओं में सफ़क रही होकर 그 कि हापका भद्र महापुर्शना हैं बनाकर कि इस समय सिध्धी प्राप्त कर सकते हैं लेकिन बुद्ध जैसे चंचल रहा है जो आपका सब्तम भाव में आता है तो विवाव में कहीं ने कहीं आपके चंचलता या अस्थिरता का भी दिखला रहा है ठीक है और इस समय आपको सुंदर ओगया और सुशील पती पतनी का सुख प्राप्त होता हूं नजर आएगा मतलब जो विवाव की जिनको उमर है विवा होने वाला है तो इस समय आपके मीन लगन मालों को सुंदर इस्तरी और सुंदर पती मिलने की समामला मिलती हूं नजर आ रही है विवा के बाद भागय उदे का समय है यहाँ पर आपका मकान वहान और इस तरह की जितने भी रियल स्टेट सेलेटर चीज़ है इसका सुख आपको बुद दिलाता हूं नजर आएगा लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर सेविंध आउस में गया हूँ बुद जो है वो परिवारिक और ग्रिस्ट जीवन में कटना ही कई बार देते हूँ नजर आता है क्योंकि वैसे भी वहाँ पर मंगल और सूरे जैसे कुरूर गरहे आपके सब्तम भाव में बैटे हुए तो बुद के भी वहाँ जाने पर जो है वो ग्रिस्ट जीवन में थोड़ा सा कष्ट कलिश दिखाई दे रहा है उसके बाद हम बात कर लेते हैं चायागरे राहू और केतु की राहू आपके थर्ड आउस में ट्रेवल कर रहा है तो थर्ड आउस में राहू कहीं ने कहीं आपको नजर हो गया जादू टोना हो गया इस तरह की जो परनॉर्मल चीज़े हैं वो आपके साथ होती हुए नजर आएंगी इस समय आपको थर्ड आउस में राहू जो है वो गया हुआ है नजर लगती है वहाँ से और इस समय जो है वो अपने उद्यम से साहस से परिश्टम दोरा जो है अपने कारेवेशाय में आप लाव उन्नती प्राप्त करते हुए नज़र आएंगे मतलब आपको सेल्फ एफट डालना पड़ेगा तो आपको सिद्धिया मिलती हुए नज़र आएगी रहा है और वहां से आपको लाप रापता होता हुए नज़र आएगा जो विदेशों में हमारे भारती हैं उनको भी वहां लाप मिलता हुए नज़र आएगा खासकर थोड़ा साब जराए यहां पर अपनी कमर पर चोट का कोई आपको लगने का भेह लग रहा है तो आप कमर की अपनी दोड़ा ध्यान रखें कि चोट पटाक से अपना डर बचाव करके रखें मित्रों से लाब आपको केत्व यहां दिलाता हूँ नज़र आ रहा है और पुत्र आपके जो संतान है उसके भागे में बृद्धी होती भी नज़र आ रही है तो केत्व कुल मिला करके आपको यह भी अकस्मिक धन प्राप्ती और अच्छे योग यहां दिखला रहा है अच्छा लगा होगा इफ यू लाइक दे वीडियो प्लीस सब्स्राइब दे चनल थैंक्स वर वाचिंग दे वीडियो